Everyone, welcome to commerce lectures. I am neha. आज करेंगे हम class 11 businessstudies. आज के हमारे टॉपिक हैं GDR, ADR and IDR। And guys, ये नोट्स अगर आपको चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, उस ऐप में से नोट्स डाउनलोड कर लीजिए। सो GDR यानी global depository receipt. पहले आसान भाषा में समझाती हूँ कि होता क्या है। अगर कोई इंडिया की कंपनी बाहर के देशों में यानी फॉरेन कंट्रीज में अपने शेयर्स वगैरह सिक्योरिटीज कुछ इशू करती है ताकि बाहर के देश के लोग उस इंडिया की कंपनी में पैसे लगाएँ, यानी अपनी फॉरेन की करेंसी इंडिया में लेकर आएँ, उसके लिए बोला जाता है कि GDR इशू कर दी गई है। तो GDR क्या है? एक टाइप का इंस्ट्रूमेंट है, बजाने वाला इंस्ट्रूमेंट की बात नहीं हो रही है, सिक्योरिटीज और शेयर्स वाले इंस्ट्रूमेंट की बात हो रही है। इशूड एब्रॉड, एब्रॉड यानी फॉरेन कंट्रीज के लिए इसे इशू किया जाता है। और इशू करता कौन है? इंडिया की कंपनी इशू करती है, ठीक है। किस लिए इशू करती है? To raise funds in foreign currency, ताकि फॉरेन की करेंसी हमारे देश में आए। और ये कंपनी जो है ट्रेडेड और लिस्टेड कहाँ होती है? फॉरेन स्टॉक एक्सचेंज में। दोबारा से बता रही हूँ, GDR में क्या है, ये एक टाइप का इंस्ट्रूमेंट है, ठीक है। इसमें इंस्ट्रूमेंट में क्या होता है, शेयर्स वगैरह इशू करे जाते हैं और कहाँ किया जाता है? अब्रॉड यानी फॉरेन की कंपनी में, ताकि फॉरेन की करेंसी हमारे देश में, हमारे देश की कंपनी में आए। आगे देखते हैं कि एक टाइप का नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट है। नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट का मतलब क्या होता है, जैसे डॉक्यूमेंट टाइप होता है, इसमें लिखा होता है कि भाई इस पर्टिकुलर डेट तक जो भी है तुमको तुम्हारा पैसा वापस मिल जाएगा, जो भी ये सब लिखा होता है। And can be traded like any other security, और इसका भी ट्रेड जो है किसी भी बाकी सभी शेयर्स की तरह, सिक्योरिटीज की तरह इसको ट्रेड किया जा सकता है, यानी बेचा जा सकता है, खरीदा जा सकता है। है फीचर्स ऑफ GDR. इसके फीचर्स क्या है? Capital collected from issue of GDR is in foreign currency, यानी अगर हम बाहर के देश में ये GDR इशू करते हैं तो हमें जो भी पैसा मिलता है वो फॉरेन की करेंसी में मिलता है। No voting rights are given to holders of GDR, यानी जिन भी लोगों के पास इंडिया की कंपनी के शेयर्स होते हैं, ठीक है, यानी बाहर के देशों की बात कर रही हूँ मैं, बाहर के देशों के लोगों के पास अगर ये GDR के थ्रू उन्होंने शेयर्स खरीदे हैं तो उनको कोई भी वोटिंग राइट नहीं मिलता है। GDRs are easily transferable at the stock exchange, आराम से ट्रांसफरेबल है स्टॉक एक्सचेंज पे, यानी आप खरीद भी सकते हैं और बेच भी सकते हैं। इजीली ट्रांसफरेबल का मतलब ये है, ठीक है। First industry to issue GDR was Reliance industry, यानी रिलायंस इंडस्ट्री ने सबसे पहले GDR इशू करी थी, बाहर के देशों में अपने शेयर्स बेचे थे। नेक्स्ट टॉपिक अपना हुआ है American depository receipt यानी ADR। इसका क्या मतलब है? Depository receipts issued by the company in USA, यानी अगर कोई अमेरिका की कंपनी depository receipt इश्यू करेगी तो वो कहलाएगी ADR।
ADR is similar to GDR except that it can be issued to citizens of USA. So ADR भी लगभग GDR की तरह है, सिर्फ एक कंडीशन इसमें है कि जैसे कि अपना जो अगर यूएसए के लोगों को इशू करी जा रही है तो वो ADR कहलाती है। यानी ADR जो है सिर्फ यूएसए यानी अमेरिका के लोगों को इशू की जाती है, अमेरिका की कंपनीज इसे इशू करती है। और ये कंपनीज कहाँ लिस्टेड और ट्रेडेड होती हैं? स्टॉक एक्सचेंज ऑफ यूएसए। अब यूएसए की कंपनी इशू कर रही है, यूएसए के लोगों को इशू कर रही है, तो कहाँ पे रजिस्टर्ड होगी? ये यूएसए के स्टॉक एक्सचेंज में ही रजिस्टर्ड होगी। आगे पढ़ते हैं IDR यानी Indian depository receipt. So IDR है वो भी GDR की तरह ही है, सिर्फ इसमें क्या होता है कि ये किसको इश्यू होती है? इंडिया के सिटीजन्स यानी इंडिया में रहने वाले लोगों को इश्यू होती है IDR. और IDR के थ्रू क्या होता है? Foreign companies raise funds from Indian market, यानी अगर कोई फॉरेन की कंपनी, बाहर देश की कंपनी इंडिया में शेयर्स इशू कर रही है, ठीक है, तो वो कहलाएगी IDR. याद रखना है, फॉरेन की कंपनी इशू कर रही है और कहाँ इशू कर रही है? इंडिया में इशू कर रही है, यानी इंडिया के लोगों से पैसा ले रही है फॉरेन की कंपनीज। और सबसे पहले ऐसे करने वाला कौन था जिसने IDR इशू करी थी इंडिया में? वो था स्टैंडर्ड चार्टर्ड बैंक। इसके अंदर वीडियो खत्म हुआ। Thanks for watching this video, please like share and subscribe.